English Bal Bharati standard six Maharashtra state board. Unit four chapter four point seven the sword in the stone. The sword in the stone. Sword मतलब तलवार इन द स्टोन पत्थर में। तो ये एक चैप्टर है किंग आर्थर एक फ़ेमस ब्रेव किंग है किंग थे ब्रिटेन के, उनके ऊपर। तो आइए देखते हैं इस चैप्टर में क्या दिया गया है। King Arthur, famous in legend and history as one of the bravest and noblest kings of Britain, grew up as an orphaned youth before destiny in intervened in the form of his protector and guardians, Merlin the magician, to reveal his true identity to the people of Britain. तो एक किंग जो आर्थर जो थे वो हिस्ट्री के बहुत ही ब्रेव और बहुत ही अच्छे किंग थे। हम्म, वो ब्रिटेन के। तो वो एक अनाथ की तरह वो पले बड़े, लेकिन उन्होंने अपना जो एक स्थान है वो इतना अच्छा स्ट्रॉन्ग बनाया था कि उनके प्रोटेक्टर और गार्जियंस मर्लिन द मैजिशियन बने, जो उनकी आइडेंटिटी बताते हैं लोगों के, ब्रिटेन के लोगों को। In ancient Britain, at a time when the land was invaded by wild barbarians, the good and noble Lord uh, Arthur fought them bravely and drove them away from his land. तो पुराने ब्रिटेन में तो वहाँ पर एक टाइम ऐसा था कि उनकी जो ज़मीन थी वो इन्वेड मतलब कंट्रोल हड़प हड़प लिया था बाय वाइल्ड बारबेरियंस। बारबेरियंस मतलब जो अनसिविलाइज्ड पीपल होते हैं, एकदम दूसरे लोग, अनसिविलाइज्ड वाइल्ड पीपल रहते हैं लोग, उनके द्वारा वो उनकी जो ज़मीन है वो हड़प हड़प ली थी। लेकिन उन्होंने बहुत ब्रेवरी से उनके साथ जो लॉर्ड आर्थर है वो बहुत ब्रेवरी से उनके साथ लड़े और उनको मार भगाया। The people made him king of Britain and gave him the title Pendragon, meaning uh, dragon's head. तो जो लोग थे उन्होंने ब्रिटेन के, उन्होंने उनको किंग बनाया और उनको टाइटल दिया पेनड्रैगन का मतलब होता है ड्रैगन का sir. King Arthur Pendragon Ruled Britain wisely and well. तो किंग जो आर्थर पेनड्रैगन थे उन्होंने ब्रिटेन पे शासन किया बहुत ही अच्छे से और बहुत ही बुद्धिमत्ता से। The people were content, तो वहाँ जो लोग थे वो खुश थे। But very soon the king died. It was thought that he had been poisoned by some tra- uh, traitors. There was no heir to the throne of Britain. पर जो किंग थे वो जल्दी ही उनकी मृत्यु हो गई। तो लोगों का कहना था कि वो उनको पॉइजन दिया गया था, विष दिया गया था बाय उनके ट्रेटर्स। ट्रेटर्स मतलब एक जो विश्वासघाती लोग रहते जिन पे विश्वास नहीं किया जा सकता, तो उन्होंने उनके साथ विश्वासघात किया और उनको विष दे के मार दिया। अब ब्रिटेन का जो राजतंत्र है, जो कुर्सी है, वो उसके लिए कोई भी वारिस नहीं था, कोई भी उम्मीदवार नहीं था। The powerful lords and knights who had been kept under control by King Arthur now began to demand that one, one of them should be crowned king of uh, Britain. तो जो पावरफुल किंग लॉर्ड्स थे, किंग्स थे वहाँ के, तो जो किंग आर्थर जो थे उनके अंडर काम कर रहे थे, तो उन्होंने डिमांड किया कि अब उनमें से किसी एक को क्राउन मतलब किंग बनाया जाए ब्रिटेन का। Rivalry grew against amongst the lords and the country as a whole began to suffer. तो जो राइवलरी मतलब एक तरीके से कंपटीशन चालू हो गया उन लोगों के बीच में, जिसकी वजह से जो पूरा कंट्री था वो सफ़र कर रहा था। Armed armed robbers roamed the countryside pillaging farms and fields. जो रॉबर्स थे, रॉबरी जो करते थे, लूटमार जो करते थे, वो कंट्री में घूम रहे थे और उन्होंने बहुत सारे फार्म्स लूटे, खेत लूटे, फील्ड्स लूटे। People felt unsafe and insecure in their own homes. लोग अपने आप को बहुत अनसेफ, अनसिक्योर महसूस करते थे खुद के घर में भी। Fear gripped the country and lawlessness prevailed over the divided kingdom. तो कंट्री में एक फियर का माहौल था और जो किंगडम जो था, देश तो जो था वो डिवाइड हो रहा था, हाँ वो टूट रहा था। एंड वॉज वाइड स्प्रेड, वो मतलब बहुत एक तरीके से बोल सकते हैं कि, कि टुकड़े टुकड़े हो रहे थे किंगडम के, क्योंकि वहाँ लॉ नहीं था, क्योंकि वहाँ का किंग जो था वो मर गया था, अब कोई भी किंग नहीं था, इसलिए वो कोई भी लॉ चला नहीं सकते थे, इसलिए वो जो कंट्री थी वो टुकड़े टुकड़े हो रही थी। Nearly sixteen years had passed since the death of Lord Arthur. तो सिक्सटीन इयर्स पास हो गए, uh, मतलब लॉर्ड आर्थर को मरे हुए सोलह साल बीत गए। All the lords and knights of Britain had assembled at the great church of London for Christmas. तो जितने भी लॉर्ड्स थे ना, राजा महाराजा जो थे ब्रिटेन के में, ब्रिटेन के, वो एक ग्रेट चर्च लंदन के एक ग्रेट चर्च में गैदर हुए, सब लोग आए क्रिसमस के लिए। On Christmas morning, just as they were leaving at the church, a strange sight drew their attention. तो जब वो क्रिसमस के सुबह जब वो चर्च से निकल रहे थे सब लोग, तो तो एक उनके सामने एक आ, मतलब एक दृश्य आया उनके सामने, उन लोगों के सामने, जि, जो, जो उनका ध्यान वहाँ खींच के ले गया, ले गया। In the churchyard was a large stone and on it an anvil of steel, and in the steel a naked sword was held and about it was written in letters of gold. तो उन्होंने देखा जो चर्च यार्ड, चर्च यार्ड मतलब वो चर्च के पीछे में एक कब्रिस्तान हो, एक जगह होती है जहाँ कब्रिस्तान होती है, जिसे कब्रिस्तान कहते हैं। तो वहाँ पर एक बड़ा स्टोन था, वहाँ पर एक आयरन ब्लॉक था, ठीक है, उसमें एक आयरन पीसेस थे, शेप थे पीसेस के, और उसमें एक जो तलवार होती है वो उस स्टोन में गड़ी होती है और उस तलवार पे लिखा होता है, गोल्ड लेटर से लिखा होता है, Whoso pulleth out this sword is by right of birth king of England. मतलब जो भी ये स्वॉर्ड को निकालेगा उसका अधिकार होगा इंग्लैंड का किंग बनने का, ऐसा उस स्वॉर्ड पे लिखा होता है। Many of the king knights could not hold themselves back. बहुत से लोग अपने आप होल्ड नहीं कर सके। तो fancying themselves as future king, they rushed to the stone and attempted to draw the sword from its steel anvil. तो बहुत उत्सुक अपने आप को रोक नहीं सके वो जो किंग थे वहाँ के, कि अपने फ्यूचर का किंग बनने के लिए वो उस पत्थर की तरफ दौड़ पड़े और उसको स्वॉर्ड को निकालने की कोशिश कर रहे थे, एक एक अटेम्प्ट कर रहे थे वो सब लोग। They pulled with all their might But none of them could so much as move the sword. उन लोगों ने बहुत ज़ोर लगाया पर कोई भी उसे पुल नहीं कर पाया, निकाल नहीं पाया, हिला भी नहीं पाया। Obviously the man who might draw the sword and prove himself to be our rightful king is not amongst us this morning, said the Archbishop. तो जो आर्क बिशप, आर्क बिशप मतलब जो प्रीस्ट होते हैं, जो चर्च के फादर होते हैं, सबसे हाईएस्ट लेवल के रहते हैं वो, सबसे हाईएस्ट लेवल के जो चर्च के प्रीस्ट रहते हैं उन्हें आर्क बिशप कहते हैं। तो आर्क बिशप कहते हैं कि कि ऑब्वियस है जो इस स्वॉर्ड को निकालेगा वो ही हमारा राइट किंग होगा, लेकिन is not among among us this morning. तो ये uh, लेकिन अभी अभी ये नहीं हुआ है, इस मॉर्निंग ये नहीं हुआ है हमारे में, हमारे बीच में से। However, every man who wished to try his hand at drawing this uh, sword is free to do so for the next few days. तो जो भी अपने, जो जिसको भी, जिस भी इंसान को, आदमी को स्वाड निकालना है, उनकी इच्छा है, तो वो फ्री है सब करने के लिए फॉर फ्यू नेक्स्ट डेज, अगले कुछ दिनों तक वो कोशिश कर सकता है। He who draws the sword will be crowned king. जो भी इस स्वॉर्ड को निकालेगा वो उसे ताज पहनाया जाएगा किंग का। And to celebrate the appearance of this magnificent sword and prepare ourselves for the uh, arrival of our future king, we will hold a magnificent uh, tournament on New Year's Day. तो फिर to celebrate the appearance of this magnificent, इस मैग्निफिकेंट मतलब बहुत ही सुंदर, बहुत ही अच्छा स्वाड, तलवार के अपीयरेंस के लिए तो हम इसका सेलिब्रेट करेंगे और अपने आप को प्रिपेयर करें, करना करेंगे फ्यूचर किंग के लिए, और उस चीज़ के लिए एक बहुत ही भव्य टूर्नामेंट भी आयोजित करेंगे इस न्यू ईयर के दिन, ऐसा आर्क बिशप कहते हैं। No, on New Year's Day, a great number of young and brave knights gathered to attend the church service. तो न्यू ईयर के दिन क्या होता है, बहुत सारे जो ब्रेव एंड यंग किंग नाइट्स होते किंग होते हैं, वो चर्च में गैदर होते हैं। After that they met in the field nearby to participate in the great tournament. तो उसके बाद क्या होता है, वो सब लोग मिलते हैं एक फील्ड में टू पार्टिसिपेट ग्रेट टूर्नामेंट में भाग लेने के लिए। Duke and counts, earls, barons and knights crowded on to the field. तो जो ड्यूक होते हैं, ड्यूक मतलब राजा, महाराजा और बैरॉन्स, नाइट्स, ये सब एक जगह, एक जगह सम्मिलित हो गए। Among them was Sir Ector, a noble knight. उनमें से एक थे सर एक्टर, बहुत ही अच्छे किंग थे। He was accompanied, accompanied by his two sons, Sir Kay and uh, young Arthur. तो वो आए थे अपने दो सन के साथ, uh, उनके दो बच्चे थे, Sir Kay and young Arthur. Kay was his own son who had been recently knighted. Arthur, whom he had brought up as a foster son, was actually an orphan whom he had raised as his own child. तो जो सर के थे जो वो, वो आ, सर एक्टर के सन थे, खुद की उनकी औलाद थी वो। तो वो तो उनको तो नाइट बना ही दिया था, किंग तो बना ही दिया था, लेकिन जो आर्थर थे वो एक आ, गोद लिए हुए बच्चे थे, अनाथ बच्चे थे, जिन्होंने तो सर एक्टर ने आ, उन आर्थर को गोद लिया हुआ था और उनको अपना ही बच्चे की तरह पाला पोसा था, बड़ा किया था। The good Sir Ector loved both his son dearly. तो वो अपने दोनों ही बच्चों को बहुत प्यार करते थे। As Sir Kay was preparing to join the tournament, he realized that he had left his sword behind at home. तो जब Sir Kay was preparing to join, वो टूर्नामेंट ज्वाइन करने के लिए प्रिपेयर कर रहे थे, तो उनको याद आया कि वो तो अपने तलवार अपने घर ही भूला है। Hastily he summoned his younger brother and said to him, Arthur, you want to, uh, me to win this tournament, don't you? तो वो फिर अपने छोटे भाई को कहते हैं कि आप आर्थर, तुमको नहीं, तुमको लगता है, तुमको नहीं लगता कि मैं ये टूर्नामेंट जीतूँ?
Then you must help me out, तो तुमको मेरी मदद करनी पड़ेगी। Take my horse and gallop home as fast as you can, get my sword and rush back here at once. तो वो कहता है मेरी घोड़ा गाड़ी लो और तुम जल्दी से जल्दी हो घर जाओ और मेरी तलवार लेके आ जाओ, ऐसा वो उसको आदेश देता है। I am going, called Arthur, rushing off at once. You shall have your sword sooner than you think. तो बोलता है मैं जा रहा हूँ, बहुत फास्ट वो जाने की तैयारी करता है। वो बोलता है कि तुम्हारे सोचने से पहले मैं जल्दी वो तलवार लेके आ जाऊँगा। As he rushed past the church, a glint of steel caught his eye, the blade of a sword shining brightly in the morning sun. तो जैसे वो चर्च से निकलता है तो उसकी एक स्टील की एक चमक उसके आंखों में चुभती है। बिकॉज ऑफ सन, दिन के उजाले में वो जो स्टील ब्लेड होती है तो उसके आंखों में उसकी शाइन चमकती है। तो the sword was mounted on an anvil on top of a block of marble right in the middle of the church. तो देखता है एक तलवार तो वहाँ पर एक मार्बल, ब्लॉक ऑफ मार्बल, एक पत्थर के ब्लॉक रहता है, उसमें लगी हुई है in the middle of church yard. It was the magic sword in the stone, but Arthur knew nothing about it. तो ये एक मैजिक स्वॉर्ड था, हुँ? पर इसके बारे में आर्थर को कुछ पता नहीं था, ठीक है। All he saw was a sword that was available for taking. सिर्फ उस, उसको पता था कि उसको स्वॉर्ड लाना है, जो एक ही तलवार लाना है जो अवेलेबल था लेके जाने के लिए। तो Kay shall have his sword straight away. तो वो सोचता है कि फिर जो सर के थे तो वो सीधा ही उनको वो दे देगा। आर्थर सेड टू हिमसेल्फ, वो अपने आप से ही बात करता है कि ये तो यहाँ पर पड़ा है तो क्यों ना यही वाला स्वॉर्ड के को दे दे तलवार। He ran up to the stone, seized the sword by the handle and drew it out effortlessly. तो फिर वो जाता है भागते हुए स्टोन के पास और वो स्वॉर्ड को पकड़ता है और बिना एफर्ट लगाए उसको निकाल लेता है, इजीली निकाल लेता है। He rushed back to his brother and handed the sword to him breathless with excitement. तो वो अपने भाई के पास जाता है दौड़ते हुए और उसको खुशी से, एक्साइटमेंट से वो स्वॉर्ड सौंप देता है।
You are back very soon, Sir Kay said to him, but hey, this is not my sword. तुम इतनी जल्दी आ गए ऐसा सर के कहते हैं, पर ये तो मेरी स्वाड नहीं है।